Hello Friends, मैं हूं Jyoti Singh और आप देख रहे हैं success Path. आज की इस वीडियो में हम पॉलिटेक्निक Civil Engg की जो 6th Semester के स्टूडेंट हैं उनके Design of Steel Structure का जो चैप्टर हमारा चल रहा था टेंशन मेंबर चैप्टर 5, तो इसकी जो भी थियोरेटिकल पार्ट है, जो भी डिजाइन स्टेप्स थे उनके कंसेप्ट को हम क्लियर कर चुके हैं पिछले वीडियो में। तो अभी हम इस वीडियो में जितने भी न्यूमेरिकल्स हैं, जितने भी फार्मूले आपको बताए गए थे पिछले वीडियो में, उन सभी फार्मूले पे डिपेंड जो भी न्यूमेरिकल है उस न्यूमेरिकल को, एक एक न्यूमेरिकल को हम सभी टाइप्स के करेंगे। और इसी से रिलेटेड और भी न्यूमेरिकल आपके बुक्स के एग्जाम्पल में दिए गए हैं और आपके जो भी एक्सरसाइज में दिए गए सभी न्यूमेरिकल को आपको सॉल्व कीजिए। कम से कम आप जितने भी एग्जाम्पल के न्यूमेरिकल हैं उन सभी न्यूमेरिकल को सॉल्व कर लीजिए, तो आपके कोई भी कन्फ्यूजन नहीं रहेंगे। अगर न्यूमेरिकल से रिलेटेड कोई भी कन्फ्यूजन है, किसी भी टॉपिक से रिलेटेड कोई भी कन्फ्यूजन है, तो आप टेलीग्राम पर हमें मैसेज कर सकते हैं। टेलीग्राम का जो भी लिंक है आपका टेलीग्राम ग्रुप का, उसको आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए हम देखते हैं टेंशन मेंबर के जितने भी न्यूमेरिकल्स हैं आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। पीछे की भी आप सभी वीडियो जरूर देखें, पीछे की वीडियो देखेंगे स्टेप बाय स्टेप, तभी आपको सारी चीज़ें क्लियर होंगी। तो देखिए न्यूमेरिकल को हम देखते हैं एक एक करके, सभी स्टेप जो समझ लिया है वही न्यूमेरिकल को समझ पाएगा। तो जो नहीं देखा अभी तक पीछे की वीडियो, इसकी जो थियोरेटिकल पार्ट की वीडियो थी उसको आप ज़रूर देखिए, फिर ये न्यूमेरिकल सारे आपको समझ में आएंगे। तो देखिए फर्स्ट जो न्यूमेरिकल हमारा है, और इसमें हम ये भी देखेंगे कुछ स्टील टेबल से रिलेटेड भी क्वेश्चन है, तो स्टील टेबल पर हम कैसे पढ़ते हैं स्टील टेबल को, तो थोड़ा सा इसमें हम देखेंगे जितना यूज है, और बाकी हम डिटेल में देखेंगे एक अलग वीडियो में। तो चित्र में दर्शित व्यवस्था में आपकी चौड़ाई दी गई है 160 एम एम, मोटाई है 10 एम एम, रिवेट व्यास आपका 16 एम एम, गेज दूरी 50 एम एम, विषम पिच पी वन चालीस एम एम। तो इस खंड के लिए हमको क्या करना है, शुद्ध प्रवाही क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो चित्र आपका दिया गया है, आपका क्वेश्चन के साथ ही डायग्राम दिया गया है। तो ये कोई डायग्राम इस प्रकार से है, आप देख सकते हैं। और इसमें जो आपका है ये रिवेट लाइन है, रिवेट इस पर लगे हुए हैं, यहाँ पर दो रिवेट, एक फिर दो, फिर एक, फिर दो। और इस रिवेट लाइन के बीच की जो दूरी होती है, गेज दूरी होती है, ये आपका काट है सेक्शन 1 2 3 4 5। और ये आपकी दो जो रिवेट होती हैं अलग अलग लाइन की, यानी कि क्रमागत रेखाओं के बीच की जो रिवेट होती है उनके बीच की दूरी हमारी विषम पिच कहलाती है, और सेम लाइन पर जो दो रिवेट होते हैं उनके बीच की दूरी हमारी पिच कहलाती है। तो अभी हम देखेंगे इसके लिए हमको शुद्ध प्रवाही क्षेत्रफल निकालना है, तो किस प्रकार से हम निकालते हैं। बी आपका सारी वैल्यू दे दी गई है, बी आपका 160 एम एम, टी आपका 10 एम एम, डी आपका 16 एम एम, कैपिटल डी है, रिवेट व्यास है। तो इसके लिए हम सकल व्यास निकालेंगे, सकल व्यास ही हम यूज़ करते हैं, पहले भी बताया गया। इसमें हम 1.5 ऐड करेंगे तो 70.5 एम एम हो जाएगा। जी आपको 50 एम एम दिया है, यानी कि गेज दूरी। पी वन आपका विषम पिच 40 एम एम दिया गया। अब हमको निकालना क्या है, शुद्ध प्रवाही क्षेत्रफल निकालना है। शुद्ध प्रवाही क्षेत्रफल का फार्मूला आपका क्या होता है, तो यहाँ पर हम देखेंगे दो इसमें दो तरीके के काट हमको मिलेंगे, एक तो सीधी काट और दूसरा हमारा टेढ़ी मेढ़ी काट। सीधी और काट क्या होती है, टेढ़ी मेढ़ी काट क्या होती है, पिछले वीडियो में आपको बताया गया है, तो वहाँ से आप ज़रूर देखें। तो देखिए सबसे पहले हम शुद्ध प्रभावी क्षेत्रफल निकालेंगे, बी ई इंटू टी, ठीक है। ये किसके लिए है, सीधी काट के लिए है। देखिए काट वन टू फोर फाइव, काट का जो नंबर है उसको हम ज़रूर लिखेंगे जिससे आपको कन्फ्यूजन नहीं होगा। ये आपका वन है, टू है, फोर है, फाइव है। सीधी काट रेखा पर ये पॉइंट आते हैं और टेढ़ी मेढ़ी पे one two three four five ये आ जाएंगे। तो अभी हम सीधी के लिए निकाल रहे हैं, तो इसका फार्मूला होता है B E into T. B E आपका क्या है, प्रभावी चौड़ाई है, जो डायरेक्ट नहीं दिया गया है, तो बी को डायरेक्ट ना देखें, बी की वैल्यू दी गई है, डी की वैल्यू दी गई है, ठीक है, एन की वैल्यू हम निकाल सकते हैं यहाँ से। तो बी आपका किसके बराबर होता है, बी आपकी प्रभावी चौड़ाई होती है जो बी माइनस एन डी के बराबर होता है। तो बी की जगह पे हम बी माइनस एन डी रख सकते हैं। अगर बी की वैल्यू डायरेक्ट दी गई रहती तो ये हम ना रख के यहाँ पर बी की वैल्यू रख के टी की वैल्यू रख देते, लेकिन बी की वैल्यू नहीं दी गई, बी की वैल्यू हमको पता है, डी पता है, एन हम निकाल सकते हैं, तो ये फार्मूला भी हम रख सकते हैं इसकी जगह पर, पहले भी आपको बताया गया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये यूज हो रहा है। तो B minus N D into T, तो यहाँ पर हम बी की वैल्यू रखेंगे एक सौ साठ, एन की वैल्यू आपकी क्या होगी, एन आपका नंबर ऑफ रिवेट्स होता है, यानी कि जब हम सीधी काट रेखा ले रहे हैं तो इसमें हमारी जो एक लाइन है, जो काट रेखा है, उस पर कितने रिवेट लगे हुए हैं ये हमको देखना है। तो एक रिवेट, दो रिवेट, दो रिवेट लगे हुए हैं, तो इसके लिए हमारी एन की वैल्यू हो जाएगी दो। और टेढ़ी मेढ़ी काट रेखा में एन की वैल्यू क्या होगी, ये हमारा पूरा सेक्शन कौन सा है, एक दो तीन चार पाँच, यानी कि इसमें से ये तीनों रिवेट होंगे, एक रिवेट, दो रिवेट, तीन रिवेट। तो टेढ़ी मेढ़ी के लिए हमारे तीन रिवेट हो जाएंगे। तो यहाँ से आपको एन की वैल्यू निकालना आ गया होगा। तो एन की वैल्यू हो गई दो, डी की वैल्यू हम निकाल लिए सत्रह सौ सत्रह दशमलव पाँच और टी की वैल्यू आपकी दस दी गई है। तो यहाँ से ए वन की जो वैल्यू हो जाएगी बारह सौ पचास एम एम स्क्वायर हो गया। अब हम क्या करेंगे, दूसरा जो पॉइंट इसमें निकालेंगे टेढ़ी मेढ़ी काट रेखा के लिए, जो एक दो तीन चार पाँच के लिए हम निकालेंगे शुद्ध प्रभावी क्षेत्रफल। तो शुद्ध प्रभावी क्षेत्रफल का फार्मूला ही आपका यही है, बी ई इंटू टी, लेकिन यहाँ पर वी की वैल्यू नहीं दी गई है, तो यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, ये हमारा फार्मूला होगा B minus N D, B के जहाँ पे plus N one into P one square upon four G. ये आपके विषम जो आपकी टेढ़ी मेढ़ी काट रेखा होती है उसके लिए ये, ये फार्मूला होता है, और टी से हम मल्टीप्लाई कर दिए, बी की जगह पे हम ये रखते हैं, और जो आपकी सीधी काट रेखा होती है उसके लिए बी की जगह पे ये रखते हैं। तो यहाँ पर हम सारी वैल्यू पुट करेंगे, एक सौ साठ एन की वैल्यू इसमें हो जाएगी तीन, नंबर ऑफ रिवेट तीन होंगे, डी की वैल्यू सत्रह दशमलव पाँच, एन वन आपका क्या होता है, गेज दूरी होती है, टेढ़ी मेढ़ी काट रेखा पर गेज दूरियों की संख्या। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एन वन जो आपका जो गेज दूरी होती है, ये आपकी गेज दो रिवेट रेखा है, इसके बीच की दूरी होती है गेज दूरी। तो कितनी दूरियां हैं, एक दूरी ये है, एक दूरी है, दो दूरियां हैं। इसमें एन वन की वैल्यू क्या हो जाएगी, यहाँ पर देखिए काट वन टू फोर फाइव के लिए एन की वैल्यू दो है, one two three four five के लिए यानी कि टेढ़ी मेढ़ी के लिए एन की वैल्यू तीन है, यानी कि एक दो तीन रिवेट है, और गेज दूरी की संख्या कितनी है, एक दूरी और दो दूरी, दो दूरियाँ हैं इसमें, ठीक है। तो इस प्रकार से एन और एन वन की वैल्यू मिल गई।
पी वन की वैल्यू आपकी क्या है, दी गई है चालीस, ठीक है, चालीस एम एम विषम पीच की वैल्यू, और जी की वैल्यू भी पचास एम एम दी गई है। फोर इंटू जी होता है तो फोर इंटू जी कर दिए, टी की वैल्यू दस दिया है। तो इसको हम सॉल्व करेंगे तो बारह सौ पैंतीस एम एम स्क्वायर। तो अब शुद्ध प्रभावी क्षेत्रफल आपका क्या होगा, दो क्षेत्रफल यहाँ पर मिले हुए हैं, तो शुद्ध प्रभावी क्षेत्रफल वही होगा जो कम होगा। तो पहला हमको मिला था बारह सौ पचास ए वन की वैल्यू और ए टू की वैल्यू मिली है बारह सौ पैंतीस। तो इसमें कम कौन सा है, बारह सौ पैंतीस। तो हमारा जो शुद्ध प्रभावी क्षेत्रफल होगा एक्चुअल में वो हमारा होगा बारह सौ पैंतीस एम एम स्क्वायर। तो इस प्रकार के क्वेश्चन को ऐसे हम सॉल्व कर सकते हैं, बहुत ही ईजी न्यूमेरिकल है, बस आपको थोड़ा सा ध्यान देना है। ए वन ए टू दो वैल्यू निकालेंगे, इसमें से जो वैल्यू कम होगी वही हमारी शुद्ध प्रभावी क्षेत्रफल हो जाएगा। नेक्स्ट जो न्यूमेरिकल है उसको हम देखते हैं। दूसरा जो हमारा न्यूमेरिकल है कुछ इस प्रकार से है, पचहत्तर इंटू पचास इंटू आठ एम एम कोड़ी खंड, ठीक है, यही हमारा कोड़ी खंड की माप होती है जो स्टील टेबल से हम निकालते हैं। यहाँ पर आपको दिया गया है मोटाई ये टी होता है आठ एम एम और ये जो पचहत्तर और पचास है ये एल वन और एल टू की वैल्यू होती है, जो दो लेग्स होते हैं उनकी लंबाई है ये। तो देखिए पचहत्तर और पचास है, यानी कि ये विषम आपका जो असमभुजी होगा, और अगर पचास पचास होता तो समभुजी, यानी कि सेम होता तो समभुजी कहलाता कोड़ी खंड, जिसकी दोनों टांगें संबद्ध की गई है। रिवेट व्यास अठारह एम एम आपका दिया है। रिवेट की एक कतार के लिए रिवेट केंद्र की खंड के पीठ से पीठ दूरी, पीठ से दूरी आपकी एक्स इक्वल टू चालीस एम एम, विषम पिच आपका पचास एम एम, खंड के लिए शुद्ध प्रभावी क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। सारी वैल्यू दी गई है, एल वन एल टू की वैल्यू दी गई है, टी की वैल्यू दी गई है, डी आपका रिवेट व्यास है तो सकल व्यास हम निकालेंगे। एक्स आपका क्या होता है कि जो आपका रिवेट केंद्र की खंड से पीठ की दूरी एक्स आपकी होती है, जो बताया गया पिछले वीडियो में। विषम पिच आपका पचास एम एम पी वन की वैल्यू हो गई और इसके लिए हमको शुद्ध क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो यहाँ पर आपको एक एंगल दिखा दिया गया बना के कि जो आपके कोड़ी खंड है जिसकी माप दी गई है वो किस प्रकार से होती है, पचहत्तर पचास और आठ दिया गया है। तो यहाँ पर जो एंगल आपको कुछ इस प्रकार से होता है, इन, इन ये लेग की लंबाई होती है, एक लेग की लंबाई ये हुई, एक लेग की ये, अगर समान होती तो दोनों पचास पचास या पचहत्तर पचहत्तर ऐसे कुछ होता। अगर असमान है तो अलग अलग लंबाई होगी, यानी कि इसकी लंबाई पचहत्तर हो गई, इसकी लंबाई पचास हो गई और इनकी जो मोटाई होगी वो आठ एम एम दी गई है। तो इस प्रकार से ये एंगल है और इसकी मेजरमेंट दिया गया है। तो कोड़ी खंड की माप है पचहत्तर इंटू पचास इंटू आठ एम एम, एल वन आपका हो गया पचहत्तर एम एम, एल टू आपका हो गया पचास एम एम, टी आपका हो गया आठ एम एम, एक्स आपका है चालीस एम एम, पी वन आपका पचास एम एम और डी आपका अट्ठारह एम एम। यहाँ से हम स्मॉल डी निकालेंगे, अट्ठारह में वन पॉइंट फाइव ऐड करेंगे तो उन्नीस दशमलव पाँच एम एम आपका हो जाएगा। अब हमको क्या निकालना, चौड़ाई सबसे पहले हम निकालेंगे। फिर आपको डायग्राम में बताया गया, जो आपका पिछला वीडियो था उसमें जो भी आपके कंसेप्ट थे उसमें भी बताया गया कि इस प्रकार के न्यूमेरिकल में जिसकी दोनों टांगें संबद्ध की गई हैं इसमें गजट प्लेट नहीं लगा है, ठीक है। तो जैसे आपको बताया गया था कि यहाँ से आपको एक और जुड़ा हुआ था, इसकी टांगें जो डॉटेड दिखाई जाती हैं। तो इसमें हम क्या करते हैं, सबसे पहले चौड़ाई निकालते हैं। चौड़ाई का फार्मूला होता है टू एल माइनस टी, लेकिन इसमें एल वन और एल टू अलग अलग वैल्यू है। अगर सेम होता तो टू एल हो जाता, एल प्लस एल, लेकिन एल वन एल टू है तो दोनों को हम ऐड कर देंगे, इसमें से टी माइनस कर देंगे तो एक सौ सत्तर एम एम आ गया आपका चौड़ाई।
अब हमको निकालना है एक सीधी काट रेखा का क्षेत्रफल और एक आपका टेढ़ी मेढ़ी काट रेखा का क्षेत्रफल। तो यहाँ पर सीधी काट रेखा का जो क्षेत्रफल हम निकालेंगे वो आपका फार्मूला होगा B minus N D into T. तो बी की वैल्यू पता है, एन आपका क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ रिवेट्स आपका एक हो जाएगा और टी की वैल्यू आपकी जो डी की वैल्यू है दी गई है, टी आपका दिया गया है। यहाँ से ए वन हो गया। यहाँ पर आप देख सकते हैं सीधी काट रेखा का क्षेत्रफल हम निकाल लिए। यहाँ पर जो एन की वैल्यू वन है वो कैसे है, क्योंकि इसमें जो आपका एक रिवेट यहाँ पर लगा होगा, दूसरा जो लेग इधर होगा, ठीक है, इसमें एक रिवेट लगा होगा, तो इसका जो डायग्राम बनेगा कुछ इस प्रकार से बनेगा। एक रिवेट आपका ये हो गया रिवेट लाइन, इस पर एक रिवेट लगा हुआ है, दूसरा रिवेट लाइन ये है जिस पर एक रिवेट लगा हुआ है, और इसमें जो सेक्शन होगा एक दो तीन और चार पाँच, ठीक है। तो सीधी काट रेखा होगी एक दो तीन जिस पर एक रिवेट लगा हुआ है तो नंबर ऑफ रिवेट एक हो जाएगा। टेढ़ी मेढ़ी काट रेखा एक दो चार पाँच होगी जिसमें दो रिवेट लगे हुए हैं तो नंबर ऑफ रिवेट्स दो हो जाएंगे। और जो एन वन की वैल्यू है गेज दूरियों की संख्या, तो दो रिवेट लाइन है, इसके बीच की दूरी एक ही है, तो एक हमारा हो जाएगा एन वन की वैल्यू। तो इसमें सारी जो वैल्यू दी गई है टेढ़ी मेढ़ी काट रेखा के लिए एक दो चार पाँच, तो इसका फार्मूला होता है A two equal to B minus N D plus N one into P one square upon four G into T. इसमें आपका बी की वैल्यू पता है, एन की वैल्यू हम निकाल लिए दो हो जाएगा, ठीक है। डी की वैल्यू पता है, एन वन हमारा एक हो जाएगा यहाँ से, और पी वन हमको पता है लेकिन जी की वैल्यू नहीं पता है। तो जी की वैल्यू हम कैसे निकालेंगे, इसका क्या फार्मूला होता है तो हम देख लेते हैं पहले साइड में। जी की वैल्यू केवल निकालना है, टी हमको पता है तो सारी वैल्यू रख देंगे और ए टू की वैल्यू निकाल लेंगे। तो देखिए जी की वैल्यू हम कैसे निकालते हैं, एक्स की वैल्यू दी गई है, एल वन एल टू की वैल्यू दी गई है, तो यहाँ से हम ई वन और ई टू निकालेंगे सबसे पहले, इसीलिए एक्स की वैल्यू यहाँ पर दी गई है, नहीं तो एक्स की वैल्यू का कोई यूज़ नहीं था। जी की वैल्यू नहीं दी गई है तो सबसे पहले हम ई वन की वैल्यू निकालेंगे। तो ई वन आपका हो जाएगा L one minus X. L one आपको पता है पचहत्तर है, एक्स आपका चालीस दिया है, तो पचहत्तर में चालीस माइनस करेंगे तो ई वन की वैल्यू मिलेगी। क्योंकि ई वन और ई टू का दोनों यूज है आगे, इसलिए हम निकालना है, इस फार्मूले में डायरेक्ट यूज़ नहीं है। ई टू की वैल्यू आपकी निकालेंगे तो एल टू माइनस एक्स करेंगे, यानी कि दूसरी जो लेग है इनकी इसमें से एक्स को माइनस करेंगे तो पचास माइनस चालीस करेंगे तो ई टू की वैल्यू हमको मिल जाएगी। तो ई वन ई टू हमको यहाँ से मिल गया, एल वन एल टू में से एक्स को माइनस कर दिए। अब हमारा फार्मूला होता है जी निकालने के लिए गेज दूरी आपके टोटल देखिए बी निकालने के लिए है G plus E one plus E two, तो बी हमको पता है, ई वन पता पता है, देखिए बी पता है हमको, ई वन पता है, ई टू पता है, जी निकालना है। तो जी जब हम निकालेंगे तो B minus E one plus E two हो जाएगा। तो बी की वैल्यू हमको एक सौ सत्रह एम एम पता है, निकाल लिए हम पहले, और E one plus E two को ऐड कर देंगे तो यहाँ से जी की वैल्यू हमको मिल जाएगी बहत्तर एम एम। तो जी की वैल्यू चूँकि हमको दिया नहीं था क्वेश्चन में, इसीलिए हमको फाइंड करना पड़ा, और ये प्रोसेस है पूरा जी की वैल्यू फाइंड करने का। तो यहाँ से हम उठा के अब जी की वैल्यू यहाँ पर रखेंगे फोर इंटू जी, और सारी वैल्यू हमको पता ही है तो यहाँ पर रख के ए टू की वैल्यू निकाल लिए हम छः सौ तिरानवे एम एम स्क्वायर। अब शुद्ध प्रभावी क्षेत्रफल आपका कौन सा होगा, जो क्षेत्रफल आपका कम होगा। तो ए वन आपका हमारा मिला था सात सौ अस्सी एम एम स्क्वायर और ए टू मिला हमारा छः सौ तिरानवे एम एम स्क्वायर। तो कम कौन सा है, छः सौ तिरानवे आपका कम है, तो यही आपका शुद्ध प्रभावी क्षेत्रफल हो जाएगा छः सौ तिरानवे एम एम स्क्वायर। तो इसी प्रकार से हम निकालते हैं। नेक्स्ट न्यूमेरिकल को हम देखते हैं।
नेक्स्ट न्यूमेरिकल हमारा है नब्बे इंटू साठ इंटू आठ एम एम कोड़ी खंड की लंबी टांग सोलह एम एम रिवेटों द्वारा गजट प्लेट से संबद्ध है। खंड के लिए शुद्ध प्रवाही क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो ये निकालना तो आपको शुद्ध प्रवाही क्षेत्रफल ही है, लेकिन न्यूमेरिकल जो है अलग अलग टाइप्स के हैं, जो आपको जिसका कंसेप्ट बताया गया उसी कंसेप्ट पे ये आधारित है। तो अभी हम कुछ नया कंसेप्ट यहाँ पर देख रहे हैं। कोड़ी खंड की लंबी टांग क्या है, रिवेट के गजट प्लेट के द्वारा संबद्ध है, यानी कि एक टांग इसकी इससे जुड़ी हुई है, दूसरी टांग लटकी हुई है। तो लंबी टांग इसके साथ संबंध है, यानी कि जो लंबाई आपकी होगी, जो आपकी लंबाई क्या है नब्बे इंटू साठ इंटू आठ है, तो लंबा कौन सा है नब्बे है, ये साठ आपका छोटा है, तो एल वन आपका क्या हो जाएगा, ये नब्बे वाला जो है टांग इससे जुड़ा हुआ है, साठ वाला इधर है, तो आपका एल वन हो गया, एल टू हो गया। और एक्स क्या होता है रिवेट की केंद्र से और जो इनके ये आपका बैक होता है उनके ये आधार तक की जो डिस्टेंस होती है एक्स होती है, और मोटाई टी हो गई। तो देखिए कोड़ी खंड आपका हो गया नब्बे इंटू साठ इंटू आठ एम एम, एल वन आपका हो जाएगा इसी से, एल वन आपका नब्बे एम एम हो जाएगा, एल टू आपका साठ एम एम हो जाएगा और टी आपका आठ एम एम। तीन चीज़ें यहाँ से मिल गई। डी आपका दिया है सोलह एम एम, तो स्मॉल डी निकाल लेंगे सत्रह दशमलव पाँच एम एम। अब हम क्या करेंगे, जो इसके लिए फार्मूला था, इस टाइप के जो भी कंसेप्ट आपको बताए गए थे उसके लिए जो फार्मूला था उसका हम यूज करेंगे यहाँ पर। तो लंबी टांग संबद्ध होने पर हम निकालते हैं ए वन इजकल टू जुड़ी टांग का प्रभावी काट क्षेत्रफल। तो जो L one minus D minus T by two जो आपका इसके लिए होता है लंबी टांग के लिए जो इससे जुड़ा हुआ होगा, तो यहाँ पर रिवेट लगा हुआ है, तो इसके लिए फार्मूला क्या होता है ए वन का रिवेट से जुड़ा हुआ, तो L one minus D minus T by two into T. पिछला वीडियो आप देखे होंगे तभी आपको ये क्लियर होगा। और एल वन की वैल्यू नब्बे है, डी की वैल्यू सत्रह दशमलव पाँच है, टी की वैल्यू आठ है, तो आठ बाई टू और यहाँ पर आठ से मल्टीप्लाई कर दिए, तो ए वन की वैल्यू हमको मिल जाएगी पाँच सौ अड़तालीस एम एम स्क्वायर। और चूंकि ये एंगल इस प्रकार से जुड़ा हुआ है तो इसमें हमको के की जो वैल्यू रखते हैं, जो आपका शुद्ध प्रवाही क्षेत्रफल का फार्मूला होगा A one plus A two into K, और वहाँ पर के की वैल्यू हम क्या रखेंगे three A one upon three A one plus A two. तो ए की वैल्यू हम पहले ए वन निकाल लिए, तो ए वन के साथ ही हम थ्री का यूज़ करते हैं, three A one upon three A one plus A two. तो यहीं पर डायरेक्ट हम थ्री ए वन भी निकाल लेते हैं, डायरेक्ट हमको रखना होगा केवल। तो ए वन में हम तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो सोलह सौ चौवालीस एम एम स्क्वायर हो गया। और अब हम ए टू निकालेंगे, यानी कि जो दूसरी टांग है लटकी हुई उसका क्षेत्रफल क्या होगा, तो उसके लिए फार्मूला होता है L two minus T by two into T, पहले भी बताया गया आपको, यही फार्मूला हम यूज़ करते हैं। तो एल टू की वैल्यू रखेंगे, टी की वैल्यू रखेंगे, यहाँ पर भी टी की वैल्यू, तो ए टू की वैल्यू हमको मिल जाएगी चार सौ अड़तालीस एम एम स्क्वायर। और के की वैल्यू हमको पता होनी चाहिए, तो के का फार्मूला है three A one upon three A one plus A two. और कब हम three A one upon three A one plus A two use करते हैं और कब हम five A one upon five A one plus A two use करते हैं, तो आपको पिछले वीडियो में बताया गया है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, थ्री ए वन की डायरेक्ट हम वैल्यू निकालिए सोलह सौ चौवालीस, यहाँ पर भी सोलह सौ चौवालीस रखेंगे और ए टू की वैल्यू रखेंगे। यहाँ से हमको के की वैल्यू मिल गई zero point seven eight six, जिसको हम जीरो पॉइंट सेवन नाइन भी लिख सकते हैं।
तो अब हम खंड का शुद्ध प्रभावी क्षेत्रफल निकालेंगे, जिसका फार्मूला आपको पहले से पता है, A one plus A two into K होता है। तो इसी के लिए हम ए वन की वैल्यू निकालें, ए टू की वैल्यू निकालें और के की वैल्यू निकालें। तो ए वन की वैल्यू हम रख देंगे, ए टू की वैल्यू रख देंगे और ए टू में हम के से मल्टीप्लाई कर देंगे जो के की वैल्यू हमको मिली हुई है। तो यहाँ से हमको शुद्ध प्रभावी क्षेत्रफल मिल जाता है नौ सौ दशमलव एक दो आठ, इसको नौ सौ दशमलव एक तीन एम एम स्क्वायर लिख सकते हैं। तो इस प्रकार से ऐसे क्वेश्चन जो भी कंसेप्ट अगर आपका क्लियर है पिछले वीडियो से तो आपको न्यूमेरिकल करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। इस प्रकार का कोई भी न्यूमेरिकल है तो उसके लिए फार्मूला क्या होता है आपको पहले बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, नेक्स्ट न्यूमेरिकल हम देखते हैं। नेक्स्ट हमारा जो न्यूमेरिकल है पचहत्तर इंटू पचास इंटू दस एम एम कोड़ी खंड, जिसकी छोटी टांग अठारह एम एम है, रिवेटों द्वारा गजट प्लेट से संबंध है। ठीक है, छोटी टांग अठारह एम एम रिवेटों द्वारा गजट प्लेट से संबंध है। यहाँ पर ये आपका थोड़ा सा मिस्टेक है, अठारह एम एम ये जो है रिवेट का व्यास दिया गया है। खंड के लिए शुद्ध प्रभावी क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर भी आपको वही निकालना है, लेकिन यहाँ पर क्या कह रहा है क्वेश्चन को आपको समझना है। उसमें क्या थी कि लंबी टांग संबद्ध थी गजट प्लेट से, इसमें छोटी टांग संबद्ध है। तो इसमें क्या हो जाएगा, जो कोड़ी खंड की माप है पचहत्तर इंटू पचास इंटू आठ एम एम है, तो इसमें आपका पचहत्तर आपका क्या हो जाएगा, पचहत्तर आपका हो जाएगा, ये आपका छोटी टांग संबंध है, यानी कि ये जो टांग जो इससे जुड़ी हुई है ये क्या होगी, वो गजट प्लेट के साथ जो संबंध है वो छोटी टांग है, यानी कि ये जो लंबाई होगी कम वाली होगी, यानी कि पचास एम एम, इसकी लंबाई क्या हो जाएगी एल टू हो जाएगी, और ये हमारा एल वन हो गया पचहत्तर, ये आपका एल वन होता है, एल टू होता है, टी होता है। तो एल वन आपका क्या हो जाएगा, इधर हो जाएगा, छोटी टांग संबंध है पचास एम एम वाली इससे जुड़ी हुई है, ये आपकी एक्स हो गई। तो डी की वैल्यू हमारा अठारह एम एम दिया है, स्मॉल डी निकाल लेंगे, एल वन आपका पचास हो गया, यहाँ पर यहाँ पर क्या हो जाएगा, एल वन पचास हो जाएगा, एल टू आपका पचहत्तर हो जाएगा और टी आपका आठ एम एम हो जाएगा। नेक्स्ट न्यूमेरिकल हम देखते हैं, पचहत्तर इंटू पचास इंटू दस एम एम कोड़ी खंड, जिसकी छोटी टांग अठारह एम एम रिवेटों द्वारा गजट प्लेट से संबद्ध है, खंड के लिए शुद्ध प्रभावी क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यहाँ पर भी आपको शुद्ध प्रभावी क्षेत्रफल ही निकालना है, फार्मूला आपका सेम होगा, बस थोड़ा सा आपको कंडीशन पे ध्यान देना है कि किस प्रकार के कंडीशन है न्यूमेरिकल के। तो कोड़ी खंड की माप दी है पचहत्तर इंटू पचास इंटू आठ एम एम, और इसमें क्या कह रहा है कि छोटी टांग संबद्ध है गजट प्लेट से, यानी कि एल वन आपका हमेशा यही रहता है, एल टू आपका यही रहता है। ठीक है, एक ये जो लेग है, लेग की लंबाई एल वन होगी, इस लेग की लंबाई एल टू होगी, लेकिन जिस प्रकार से क्वेश्चन में कर रहा है उसके अकॉर्डिंग हम रखेंगे। ये पचहत्तर पचास और आठ है, तो पचहत्तर पचास में से एक एल वन होता है, एक एल टू होता है और ये आपका टी होता है। ठीक है, इसमें से एल वन कौन सा होगा, जो टांग जिसके साथ जुड़ी होगी और जिसके बारे में कर रहा है छोटी टांग, यानी कि पचहत्तर और पचास में छोटा कौन सा है, पचास है, और ये आपका एल वन क्या हो जाएगा, पचास हो जाएगा यहाँ पर, और एल टू आपका हो जाएगा पचहत्तर हो जाएगा। अगर लंबी टांग जुड़ी होती तो एल वन की वैल्यू पचहत्तर होती और एल टू की वैल्यू पचास होती। तो ये आपको केवल ध्यान देना है। इसका जो पिछला अभी न्यूमेरिकल हम किया उसमें लंबी टांग जुड़ी हुई थी, तो ये आपका ज़्यादा लंबाई इसकी थी, कम लंबाई इसकी थी। अगर छोटी टांग जुड़ी है तो कम लंबाई इसकी होगी और ज़्यादा लंबाई इसकी होगी, बस इतना आपको ध्यान देना है। डी आपका अठारह एम एम दिया है तो स्मॉल डी निकाल लेंगे। एल वन आपका हो गया पचास एम एम, छोटी टांग चूँकि जुड़ी हुई है तो जो जुड़ी हुई टांग है वो छोटी है, यानी कि पचास एम एम है इसकी लंबाई, एल टू आपका पचहत्तर एम एम हो गया, टी आपका आठ एम एम हो गया। बस आपको आप फार्मूला वही यूज़ कर लेना है जो पहले आपने यूज़ किया है। तो यहाँ पर जब छोटी टांग संबद्ध है तो उसके लिए फार्मूला फार्मूला तो हमारा सेम ही है, बस एल वन एल टू की वैल्यू पे ध्यान देना है। A one equal to L one minus D minus T by two into T, यही फार्मूला होता है। इसमें एल वन की वैल्यू क्या होगी, छोटी टांग है तो पचास हो जाएगी, बाकी सारी वैल्यू हम यहाँ पर पुट कर लेंगे। ए वन की वैल्यू हमको मिल गई दो सौ बारह एम एम स्क्वायर, और इसके साथ हम जो के की वैल्यू रखेंगे उसमें three A one upon three A one plus A two वाला यूज़ करेंगे, तो थ्री ए वन की वैल्यू हम डायरेक्ट यहाँ से निकाल लेते हैं। अब ए टू की वैल्यू जब हम निकालेंगे तो L two minus T by two into T होगा, फार्मूला आपका वही है। एल टू की वैल्यू यहाँ पर पचहत्तर होगी। कम ज़्यादा ये नहीं देखना कि एल वन है तो ज़्यादा होगा, एल टू है तो कम होगा, ऐसा नहीं देखना। जो क्वेश्चन कह रहा है उसके अकॉर्डिंग जो टांगें जुड़ी हुई है, लंबी है छोटी है, तो उसकी वैल्यू हम उतना रखते हैं। ए टू की वैल्यू हम यहाँ पर निकालेंगे सारी वैल्यू पुट करके पाँच सौ अड़सठ। अब हमको निकालना है के की वैल्यू, क्योंकि फार्मूले में यूज़ होता है A one plus A two into K, तभी हमको प्रवाही क्षेत्रफल मिलता है। तो के की value three A one upon three A one plus A two से निकालेंगे हम, और कब हम इसका यूज़ करते हैं सारी चीज़ें आपको बताई गई हैं। तो थ्री ए वन की वैल्यू हमारी छः सौ छत्तीस हो गया, three A one plus A two, तो यहाँ पर हम रख के और के की वैल्यू निकालिए zero point five two eight, इसको हम जीरो पॉइंट फाइव थ्री भी लिख सकते हैं। तब हमको ए वन मिल गया, ए टू मिल गया और के मिल गया, तो हम शुद्ध प्रवाही क्षेत्रफल निकाल सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं आप, शुद्ध प्रवाही क्षेत्रफल का फार्मूला होता है A one plus A two into K, A one की वैल्यू दो सौ बारह, ए टू की वैल्यू पाँच सौ अड़सठ, के की value zero point five two eight, और यहाँ से हमको मिल जाएगा पाँच सौ ग्यारह दशमलव नौ जीरो चार एम एम स्क्वायर शुद्ध प्रवाही क्षेत्रफल जो कि है। तो फार्मूले आपको सारे वही हैं, बस थोड़ा सा आपको क्वेश्चन पे ध्यान देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, दो पचहत्तर इंटू पचहत्तर इंटू आठ एम एम कोणी खंड पीठ से पीठ रखते हुए गजट प्लेट के एक ही ओर अठारह एम एम रिवेटों से संबंध आबंधन रिवेटों के साथ खंड के लिए शुद्ध प्रवाही क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो पहले भी आपको कंसेप्ट जो पढ़े थे हम, उसमें आपको बताया गया था कि अगर गजट प्लेट है और एक ही साथ पीठ से पीठ मिलाए हुए दो एंगल इसमें जुड़े हुए हैं, तो उसके लिए फार्मूला तो आपका वही रहेगा सेम, लेकिन केवल के की जो वैल्यू होगी इसमें हम five A one upon five A one plus A two का यूज़ करते हैं इस केस में, इस इस केस में, ठीक है। या तो एकल टी खंड हो या फिर दो एंगल पीठ से पीठ मिलाए जुड़े हुए हैं गजट प्लेट के एक ही ओर, तो हम इस फार्मूले का यूज़ करते हैं। एल वन आपका दिया है पचहत्तर एम एम, जो एंगल की माप है पचहत्तर पचहत्तर आठ है, यानी कि समभुजी कोणी खंड है, तो दोनों भुजाएं इसमें समान है, एल वन और एल टू, ठीक है। एल वन पचहत्तर हो जाएगा, एल टू पचहत्तर हो जाएगा, टी आपका आठ एम एम हो जाएगा, डी आपका अठारह एम एम दिया है तो स्मॉल डी निकाल लेंगे। अब हम ए वन जो फार्मूला है वही रहता है, केवल इसमें दो से मल्टीप्लाई कर देते हैं एक्स्ट्रा, क्योंकि दो एंगल इसमें जुड़े हुए हैं, तो एक कम निकालते हैं, दो से मल्टीप्लाई कर देते हैं, two into L one minus D minus T by two into T, formula आपको वही है, सारी वैल्यू पुट करेंगे, ए वन की वैल्यू निकालेंगे और फाइव ए वन हम यहाँ पर निकालेंगे, क्योंकि इसमें हम five A one upon five A one plus A two का यूज़ करेंगे के के लिए। अभी हम आगे देखते हैं, अब हम ए टू की वैल्यू निकालेंगे तो two into L two minus T by two into T. पहले हम ये फार्मूला यूज़ करते थे, केवल दो से मल्टीप्लाई किए हैं तो ए टू की वैल्यू हमको यहाँ पर मिल जाएगी। के की वैल्यू हम निकालेंगे तो के की वैल्यू हम कौन से निकालेंगे, five A one upon five A one plus A two. बस यहाँ पर आपको ध्यान देना है के की वैल्यू कब हम यूज़ करते हैं। तो यहाँ से सारे वैल्यू पुट करेंगे, के की वैल्यू हमको मिल गया zero point seven eight four. अब हमको शुद्ध प्रवाही क्षेत्रफल का फार्मूला हमारा वही है, A one plus A two into K. तो ए वन आपका आठ सौ चौबीस, ए टू आपका ग्यारह सौ छत्तीस और इसमें हम के से मल्टीप्लाई कर देंगे तो टोटल हमारा आ जाएगा सत्रह सौ चौदह दशमलव छः दो चार एम एम स्क्वायर। तो ये हो गया आपका इस न्यूमेरिकल का सॉल्यूशन। तो सेम प्रोसेस वही है, बस थोड़ा सा आपको क्वेश्चन पे केवल फोकस करना है, क्वेश्चन किस टाइप से पूछा जा रहा है। नेक्स्ट जो न्यूमेरिकल है उसको हम देखते हैं। सभी टाइप्स के न्यूमेरिकल यहाँ पर आपको बता दिए जा रहे हैं, जिससे आपको कोई भी कन्फ्यूजन ना रहे। और फिर भी कोई कन्फ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं या फिर टेलीग्राम ग्रुप पर हमें मैसेज कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में है। इंस्टाग्राम पर भी आप हमको फॉलो कर सकते हैं, सभी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नब्बे इंटू साठ इंटू आठ एम एम कोड़ी खंड की लंबी टांग वेल्ड द्वारा गजट प्लेट से संबंध। अभी देखिए, अभी हम गज जो भी हम पढ़ रहे थे उसमें हमारा रिवेट के द्वारा जुड़ा हुआ था, लेकिन यहाँ पर वेल्ड के द्वारा जुड़ा हुआ है। तो बस थोड़ा सा फार्मूले में चेंजेस है, फार्मूला बस हमको इसका यूज़ करना वेल्ड वाला, बाकी कोई चीज़ें चेंजेस नहीं है। जो भी स्टेप आपके वही सारे वही है। खंड के लिए शुद्ध प्रभावी क्षेत्रफल आपको ज्ञात करना है। तो पहले आपको कंसेप्ट में भी बताया गया था कि अगर आपके जो एंगल है रिवेट के द्वारा जुड़े हुए हैं तो उनके फार्मूले क्या होंगे, वेल्ड के द्वारा जुड़े हुए हैं तो फार्मूले में क्या चेंजेस होगा। तो देखिए एल वन इक्वल टू नब्बे एम एम, एल टू आपका साठ एम एम और टी आपका आठ एम एम। अभी नेक्स्ट जो न्यूमेरिकल उसको हम देखते हैं, नब्बे इंटू साठ इंटू आठ एम एम कोड़ी खंड की लंबी टांग वेल्ड द्वारा गजट प्लेट से संबंध खंड के लिए शुद्ध प्रवाही क्षेत्रफल ज्ञात करें। इसमें भी वही निकालना है, इस सारे जो भी स्टेप है वही है, बस थोड़ा सा आपको क्वेश्चन पे ध्यान देना है कि पहले भी आपको बताया गया था कि जो आपका रिवेट के द्वारा अगर जुड़ा होता है तो फार्मूला क्या होता है और वेल्ड के द्वारा जुड़ा होता है तो केवल आपको यहाँ पर देखना है कि ये वेल्ड के द्वारा जुड़ा हुआ है। तो इसमें जो एंगल है नब्बे इंटू साठ इंटू आठ एम एम, तो एल वन नब्बे हो गया, एल टू साठ हो गया, टी आपका आठ एम एम हो गया, ये कोड़ी खंड है। और लंबी टांग वेल्ड के द्वारा गजट प्लेट से संबंध है। तो फार्मूला आपका क्या होता है कि सेम वही है, ए वन का फार्मूला हम निकालते हैं तो L one minus D minus T by two into T करते हैं, लेकिन इसमें डी नहीं होगा, L one minus T by two into T, क्योंकि वेल्ड के द्वारा जुड़ा हुआ है तो रिवेट का व्यास यहाँ पर नहीं होता है। तो सारे फार्मूले अब रख के इस फार्मूले में जितनी वैल्यू है उसको पुट करके और ए वन की वैल्यू निकाल ली है। और इसमें हम थ्री ए वन ऐड करते हैं, थ्री के की वैल्यू जो निकालेंगे उसमें थ्री ए वन का यूज होगा, तो थ्री ए वन की वैल्यू निकाल लिए। और ए टू की वैल्यू भी हम उसी फार्मूले से निकालेंगे, A two equal to L two minus T by two into T से। तो सारी वैल्यू पुट करके ए टू की वैल्यू हमको मिल गई, ए वन ए टू मिल गया। के की वैल्यू निकालेंगे three A one upon three A one plus A two से, तो यहाँ से हमको सारी वैल्यू पुट करके के की वैल्यू मिल जाएगी। और शुद्ध प्रवाही क्षेत्रफल हमारा होगा A one plus A two into K, सारी वैल्यू पुट करेंगे और यहाँ पर एक हज़ार छप्पन दशमलव दो पाँच छः एम एम स्क्वायर शुद्ध प्रवाही क्षेत्रफल आ गया। तो ये बेल्ट के द्वारा जुड़ा हुआ था, तो बस फार्मूले हमको ध्यान देने देखने हैं कि कौन से न्यूमेरिकल किस टाइप्स के दिए गए हैं, क्या कह रहा है न्यूमेरिकल में, उसी अकॉर्डिंग उसके फार्मूले हम यूज़ करेंगे। बाकी जो प्रोसेस है सेम ही है आपका सभी के लिए। नेक्स्ट हम देख लेते हैं एक न्यूमेरिकल डिजाइन का।
देखिए नेक्स्ट जो हमारा न्यूमेरिकल है, पचहत्तर दशमलव दो किलो न्यूटन तनन बल वहन करने हेतु एक असमभुजीय कोड़ी खंड का चयन कीजिए। ये आपके डिजाइन के न्यूमेरिकल है और इसमें हमको कोड़ी खंड का चयन करना है और सभी न्यूमेरिकल में आपके दिए रहते थे, लेकिन इसमें स्टील टेबल से देख के हमको चयन करना है, तो इसमें स्टील टेबल की ज़रूरत पड़ेगी और स्टील टेबल में भी हम देखेंगे यहाँ पर कि कैसे हम उसमें चयन करते हैं। सोलह एम एम व्यास के रिवेटों का प्रयोग करते हुए आवश्यक रिवेटों की संख्या ज्ञात करें। अनुज्ञेय प्रतिबल एफ टी आपका एक सौ पचास है, एफ एस आपका नब्बे है, एफ बी आपका दो सौ सत्तर है। इसमें हमको ज्ञात क्या करना है, खंड का चयन करना है और रिवेटों की संख्या हमको ज्ञात करनी है, यानी कि डिजाइन करना है इसका। तो डिजाइन के जो स्टेप बताए गए थे उसी स्टेप को आपको फॉलो करना है और इसकी डिजाइन हो जाएगी। देखिए एफ की वैल्यू आपकी दी गई है पचहत्तर दशमलव दो किलो न्यूटन, डी आपका दिया है सौ, इसमें एफ की वैल्यू आपकी दी गई है पचहत्तर दशमलव दो किलो न्यूटन, कैपिटल डी दिया है सोलह एम एम, तो स्मॉल डी हम निकाल लेंगे यहाँ से। और एफ टी की वैल्यू दी गई, एफ बी दिया है, एफ एस दिया है। तो अब हमको क्या करना है, स्टेप फॉलो करना है डिजाइन का, कि जो भी स्टेप आपको बताया गया था। सबसे पहले हम क्या करते हैं, खंड का अनुमानित क्षेत्रफल निकालते हैं। इसका फार्मूला है F by F T. F की वैल्यू पता है, एफ टी की वैल्यू पता है, क्योंकि एफ की वैल्यू किलो न्यूटन में दिया गया है और एफ टी की वैल्यू आपकी न्यूटन पे, इसलिए यहाँ पर टेन टू पावर थ्री से मल्टीप्लाई किया गया न्यूटन में इसको चेंज करके। तो ए वन की वैल्यू यानी कि अनुमानित क्षेत्रफल है वो निकल जाएगा पाँच सौ एक दशमलव तीन तीन एम एम स्क्वायर। अब हमको क्या करना है कि ये आपका रिवेटों के द्वारा जुड़ा हुआ है, तो इसमें हम देख सकते हैं आप ये रिवेटों रिवेटों का प्रयोग किया गया है, तो इसमें हम चालीस से पचास परसेंट की वृद्धि करते हैं। अगर वेल्ड से जोड़ा गया रहता तो बीस से तीस परसेंट की वृद्धि करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं रिवेट से जुड़े होने पर अनुमानित क्षेत्रफल को चालीस परसेंट तक बढ़ाकर रखने पर, तो ये जो अनुमानित क्षेत्रफल है इसमें हम चालीस परसेंट की वृद्धि करेंगे, इसका चालीस परसेंट निकालेंगे और इसमें हम ऐड कर दिए, ठीक है। पाँच सौ एक दशमलव तीन तीन को लगभग हम पाँच सौ दो एम एम मान, पाँच सौ दो एम एम इसका इसको मान लिए हैं। तो पाँच सौ दो में हम क्या करेंगे, इसका चालीस परसेंट और निकालेंगे और ऐड करेंगे तो सात सौ दो दशमलव आठ एम एम स्क्वायर आ गया, इसको सात सौ तीन एम एम लिख लिए, ठीक है। तो अब जो चयनित खंड का जो क्षेत्रफल है इसमें हम ये हमारा हो गया सात सौ तीन, क्योंकि इसमें हम चालीस परसेंट की वृद्धि कर दिए। अब हमको क्या करना है, इसके अकॉर्डिंग हमको कोड़ी खंड का चयन करना है जो कि स्टील टेबल के अनुसार करते हैं। तो स्टील टेबल में हम देखेंगे, ये देखिए यहाँ पर दिया सात सौ तीन एम एम स्क्वायर, इसी के अकॉर्डिंग हमको चयन करना था। अतः कोड़ी खंड का चयन ए इजकल टू सात सोलह एम एम स्क्वायर के अनुसार हम करेंगे, क्योंकि सात सौ तीन एम एम आपका स्टील टेबल में अवेलेबल नहीं है, तो इसके लमसम में जो भी वैल्यू होगी इसके पास में उसको हम ले लेते हैं। तो कैसे लेंगे, चलिए वही हम स्टील टेबल से देख लेते हैं, फिर हम आगे हम बात करते हैं। तो इसके अनुसार जो कोड़ी खंड हमको मिला है ये ये मिला है पचहत्तर इंटू पचास इंटू छः एम एम, जो कि आपको यहाँ पर अभी दिखाया जाएगा उसमें स्टील टेबल में। चलिए हम देख लेते हैं कैसे हम इसका चयन करते हैं। स्टील टेबल ओपन हो गया हमारा और इसमें हम देखेंगे कि कैसे हम चयन करते हैं। तो जो आपका ए की वैल्यू मिली थी सात सौ तीन एम एम स्क्वायर मिला था। और यहाँ पर आप सबसे पहले हम देखेंगे कि किसके लिए हमको निकालना है। तो ये जो क्वेश्चन है हमारा असमभुज एंगल के लिए, यानी अनइक्वल जो एंगल होते हैं उसके लिए हम देख रहे हैं। अगर इक्वल एंगल होता तो इक्वल एंगल में हम देखते हैं, इक्वल एंगल का भी ऐसे ही चार्ट आपको मिल जाएगा। ये अनइक्वल एंगल का है, क्वेश्चन में दिया है असमभुजी कोणी खंड का चयन करना है। तो इसमें देखिए जो एरिया है, एरिया हमको पता है, ये आपका एरिया वाला पार्ट है, सेक्शनल एरिया, ठीक है। एरिया हमको पता है, एरिया के अकॉर्डिंग हम सेक्शन का चयन करेंगे। तो जो सेक्शन आपका है यहाँ पर दिया रहता है, सेक्शन की जो वैल्यू होती है और थिकनेस यहाँ पर दिया है, और भी सारे बहुत सारी वैल्यू हैं जिसकी ज़रूरत हो इस टेबल से हम ले सकते हैं। डायरेक्ट स्टील टेबल का यूज़ आप एग्जाम में भी कर सकते हैं, ये आपका परमिजेबल होता है। तो देखिए यहाँ पर हम ए की वैल्यू पहले देखेंगे कि सात सौ तीन कहाँ पर है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सात सौ तीन नहीं है, यहाँ पर सात सौ सैंतीस है, यहाँ पर आपका सात सौ सोलह है, ठीक है। उसके बाद सात सौ छियालीस, यानी कि सात सौ तीन के लगभग करीब कौन सा है नज़दीक में सात सौ सोलह है और कोई वैल्यू नहीं है, तो सात सौ सोलह हम मान लेंगे, ठीक है। ए की वैल्यू सात सौ सोलह के अनुसार हम खंड का चयन करेंगे क्योंकि सात सौ तीन दिया नहीं है। तो ये आपका यहाँ पर हाईलाइट कर दिया जा रहा है जिससे आपको क्लियर हो, ये आपका सात सौ सोलह है, ठीक है। अब सात सौ सोलह के अकॉर्डिंग हम देखेंगे कि इसकी मोटाई कितनी है, यहाँ से हम मोटाई उठा लेंगे, टी की वैल्यू हो जाएगी छः एम एम इसके सीध में जो होगा। और इसके लिए ये सेक्शन क्या, इस सभी के लिए हमारा ये जो खंड का माप होगा एल वन एल टू का, ये हमारा ये हो जाएगा I S A, और ये आपका पचहत्तर पचास, ठीक है। तो ये आपका हो गया, ये एंगल की वैल्यू दी गई है पचहत्तर पचास दिया गया है, तो ये एल आपका एल वन पचहत्तर हो जाएगा, एल टू आपका पचास हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस प्रकार से स्टील टेबल से हम वैल्यू को पढ़ते हैं। और भी आपको बताया जाएगा एक अलग वीडियो में, पूरे जो बुक में स्टील टेबल दिए गए हैं, कब किसका कैसे यूज़ करते हैं, कैसे हम सारी चीज़ों को फाइंड करते हैं, तो उसके बारे में बताया जाएगा। ये अभी आ गया क्वेश्चन में, तो इसको हम देख लिए कि जो एरिया दिया गया है सात सौ तीन, सात सौ तीन है नहीं तो उसके पास में सात सौ सोलह है, तो सात सौ सोलह के अकॉर्डिंग हम जो भी सेक्शन होगा उसको हम ले लेंगे। तो सात सौ सोलह के सीध में आपका टी थिकनेस कितनी दी गई है, छः एम एम दिया गया है, थिकनेस आपका छः एम एम हो जाएगा। और जो एंगल की माप होगी पचहत्तर पचास होगी, यानी कि टोटल एंगल की माप अगर हम देखें तो पचहत्तर पचास और छः, पचहत्तर आपका एल वन, पचास आपका एल टू और छः आपका मोटाई, तीनों चीज़ें रहती हैं खंड में, तो ये आपका सेक्शन हो जाएगा। तो एक हम अनइक्वल एंगल का चयन यहाँ से कर लिए हैं पचहत्तर पचास और छः का। चलिए अब हम आगे के क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सात सौ तीन था नहीं, सात सौ सोलह के अनुसार हम लिए हैं, तो एक ही वैल्यू हम यहाँ पर सात सौ सोलह दिखा देंगे। और इसके अनुसार जो कोड़ी खंड की माप है पचहत्तर पचास और छः एम एम मोटाई आपकी थी, तो इसके साथ हम ऐड कर लिए स्टील टेबल से जो कि हमको मिला हुआ है। तो एल वन की वैल्यू हो गई पचहत्तर, एल टू पचास और टी आपका छः हो गया। अब हम निकालेंगे ए वन और ए टू की वैल्यू। तो ए वन की वैल्यू आपकी क्या हो जाएगी, रिवेट के द्वारा जुड़ा हुआ है तो फार्मूला हमारा है L one minus D minus T by two into T, सारी वैल्यू पुट करेंगे और ए वन की वैल्यू हमको मिल जाएगी थ्री ए वन हम निकाल लेंगे यहीं से। और ए टू की वैल्यू हम निकालेंगे तो ए टू का formula L two minus T by two into T, तो ए टू की वैल्यू मिल जाएगी। के की वैल्यू हमको निकालना है तो के हम यूज़ करते हैं three A one upon three A one plus A two का, तो यहाँ से सारी वैल्यू हम पुट करेंगे इसमें और के की वैल्यू भी हमको मिल जाएगी। तो ये एंगल आपको पता रहेगा तभी हम ए वन ए टू और के की वैल्यू निकाल सकते हैं, तो इसलिए एंगल का हम चयन कर लिए। और जो कि असमभुजी कोणीखंड है, क्योंकि क्वेश्चन में आपका दिया गया था, इसलिए असमभुजी कोणीखंड, असमभुजी वाले हम जो चार्ट था उसमें से हम देखे थे। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है समभुजी होता तो समभुजी में देखते हैं। नेक्स्ट देखते हैं स्टेप हमारा क्या है डिजाइन का। अब हमको शुद्ध प्रभावी क्षेत्रफल निकालना है, जिसका फार्मूला है A one plus A two into K. तो ए वन की वैल्यू रखेंगे, ए टू की वैल्यू रखेंगे, के की वैल्यू उससे मल्टीप्लाई करेंगे और इनको ऐड कर लेंगे तो शुद्ध प्रभावी क्षेत्रफल हमको मिल जाएगा। अब हमारा जो नेक्स्ट स्टेप है डिजाइन का सामर्थ्य निकालना। तो सामर्थ्य हम कैसे निकालते हैं, जो शुद्ध प्रभावी क्षेत्रफल आता है इसमें हम एफ टी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमको सामर्थ्य मिल जाएगा। तो यहाँ से हम इनको मल्टीप्लाई कर दिए तो सामर्थ्य हमको मिल गया। अब हमको चेक करना होता है, चेक करने का क्या प्रोसेस है, सामर्थ्य इज ग्रेटर देन एफ, जो आपकी एफ की वैल्यू है उससे अधिक होना चाहिए। तो एफ की वैल्यू आपको पहले पता थी पचहत्तर दशमलव दो दिया हुआ है, ये दिया रहता है एफ की वैल्यू, और सामर्थ्य हमारा मिल गया इक्यासी दशमलव आठ सात किलो न्यूटन। क्योंकि ये क्या है, सामर्थ्य एफ से अधिक है, जो बल आ रहा है उससे अधिक है इनकी सामर्थ्य, यानी कि ये बियर कर सकता है। तो सो इट इज़ राइट, यानी कि ये सही है। अब हम क्या करेंगे, जोड़ का विकल्पन करेंगे, जिससे हमको रिवेट की संख्या निकालनी है, ठीक है, और न्यूनतम रिवेट पिच भी हमको निकालना है। तो जोड़ का विकल्पन हम कैसे करते हैं, पी एस की वैल्यू निकालेंगे pi by four D square into F S से, तो डी की वैल्यू पता है, एफ एस पता है, तो यहाँ से हम इसलिए एफ एस और एफ बी की वैल्यू आपकी दी गई थी। पी एस निकाल लिए, पी बी भी निकालेंगे D into T into F B से, और इन दोनों में जो कम होगा वो रिवेट वैल्यू हो जाएगी। तो इक्कीस दशमलव छः पाँच किलो न्यूटन पी एस की वैल्यू आ गई, पी बी की वैल्यू आ गई अट्ठाईस दशमलव तीन पाँच, तो रिवेट मान कितना होगा इक्कीस दशमलव छः पाँच, यानी कि इन दोनों में से जो कम होगा। अब हम नंबर ऑफ रिवेट्स निकालेंगे, तो नंबर ऑफ रिवेट के फार्मूले होते हैं एफ बाई आर, एफ की वैल्यू पता है हमको पचहत्तर दशमलव दो, आर की वैल्यू हमको पता चल गई, तो यहाँ से हम नंबर ऑफ रिवेट निकालेंगे three point four seven number, जिसको हम चार नंबर भी बोल सकते हैं, यानी कि चार नंबर, चार संख्या में रिवेट हमको यूज करना है, और एंगल भी आपको पता चल गया। न्यूनतम रिवेट पिच कितना होना चाहिए, तो न्यूनतम रिवेट पिच का फार्मूला होता है two point five into D होता है, टू पॉइंट फाइव से डी में मल्टीप्लाई करेंगे चालीस एम एम होना चाहिए, यानी कि न्यूनतम रिवेट पिच चालीस एम एम, और जो रिवेटों की संख्या है चार नंबर में यूज कर रहे हैं, और जो आपका एंगल हम यूज कर रहे थे पचहत्तर पचास इंटू छः का। तो इस प्रकार से पूरी डिजाइन हो गई है। इस प्रकार से डिजाइन का कोई भी क्वेश्चन है तो ऐसे आप सॉल्व कर सकते हैं। केवल स्टील टेबल कैसे पढ़ना है तो आपको बता दिया गया। कहीं पर कोई कन्फ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। तो यहाँ पर ये चैप्टर हमारा कंप्लीट होता है। नेक्स्ट चैप्टर हमारा कंप्रेशन मेंबर का है, जिसको हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तो ऐसे वीडियोज़ के लिए आप चैनल पर बने रहें और इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।